हेलो दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं विद्यालय के प्रशासनिक कार्यों में विद्यार्थी की जो सहभागिता होती है उसके संदर्भ में। यह डायरी नंबर चार के अंदर हमें लिखना होता है। अन्य महाविद्यालयों में भी यह डायरी दी जाएगी जिसके अंदर सभी विद्यार्थी से जुड़े हुए दस्तावेजों का वर्णन हमें करना होता है। सबसे पहले हम नवीन विद्यार्थी प्रवेश आवेदन पत्र की बात करते हैं। अगर कोई विद्यार्थी नवीन विद्यालय में आवेदन कर रहा है तो उसके लिए उसे एक आवेदन पत्र भरना होता है। वह हम किस प्रकार से भर सकते हैं, इस संदर्भ में यहाँ बात की गई है। फिर कार्यालय उपयोग हेतु एक रसीद प्राप्त होती है, वह रसीद उसे भरनी होती है। फिर आती है स्थानांतरण प्रमाण पत्र या स्कॉलर रजिस्टर के बारे में। तो स्कॉलर रजिस्टर हमें किस प्रकार से भरना है, वह विद्यार्थी जो परित्याग का कारण कि वह टीसी ले रहा है तो क्यों ले रहा है, तो वह कारण हमें लिखना है, किस दिन टीसी ले रहा है, किस दिन उसका एडमिशन हुआ था विद्यालय में, यह सभी डिटेल्स हमें इस रिकॉर्ड के अंदर भरनी होती है। फिर आता है हमारा कोई विद्यार्थी अगर विद्यालय में प्रवेश लेता है तो उसकी छात्र प्रवेश पंजिका इस रजिस्टर को हमें भरना होता है जो विद्यालय में होता है। इसके अंदर सबसे पहले छात्र रजिस्टर संख्या, जब विद्यार्थी विद्यालय में आता है तो उसे एक स्कॉलर नंबर दिया जाता है, वह क्रमांक हमें यहाँ भरना होता है। फिर उसके फादर का नेम भरना होता है, किस दिन को वह विद्यालय में प्रवेश किया था वह डेट भरनी होती है, वह किस school से विद्यालय में आया है वह भी डेट, वह नाम भी हमें लिखना होता है। फिर आता है transfer सर्टिफिकेट। तो transfer सर्टिफिकेट भी हमें किस प्रकार से भरना है वह आप देख पा रहे हैं। सबसे पहले प्रमाणित किया जाता है कि ऐसे सारे बच्चे का कैसा करेक्टर है, उस संदर्भ में हमें भरना होता है। फिर आता है करेक्टर सर्टिफिकेट। अगर कोई विद्यालय, अगर कोई विद्यार्थी किसी अन्यत्र विद्यालय में जा रहा होता है तो उसे एक करेक्टर सर्टिफिकेट की भी आवश्यकता होती है। तो विद्यार्थी का करेक्टर कैसा है यह हमें भरना है चरित्र प्रमाण पत्र के अंदर। फिर हम बात करते हैं, एक होता है टीचर्स अटेंडेंस रजिस्टर। जो कोई भी टीचर जब विद्यालय में आता है तो वह अपनी अटेंडेंस शो करके, अटेंडेंस भर के आता है विद्यालय के अंदर। तो वह कितनी बजे आया है, कितनी बजे वापस जा रहा है विद्यालय से, यह पूरा हमें भरना होता है। वह हम अपनी डायरी के अंदर जब भर रहे होते हैं तो हमें यह ध्यान रखना है कि हम किस मंथ का यह रिकॉर्ड लिख रहे हैं। तो सबसे कॉर्नर में हमें वो महीना भी लिखना होता है। फिर आता है टाइम टेबल। टाइम टेबल दो प्रकार के होते हैं, एक होता है कक्षानुसार टाइम टेबल और एक होता है अध्यापकानुसार समय विभाग चक्र।
यह अध्यापक अनुसार जो समय विभाग चक्र होता है, उसके अंदर अध्यापक कोई भी होता है, वह अध्यापक किस प्रकार से कौन कौन सी क्लासेस में कब कब लेक्चर ले रहा है, कब कब पीरियड ले रहा है, उस संदर्भ में अध्यापका अनुसार समय विभाग चक्र के अंदर बात की जाती है। और उसी के विपरीत अगर हम बात करते हैं कक्षा अनुसार समय विभाग चक्र की, तो वहाँ पर कक्षाओं के अंदर किस किस टीचर का कब कब पीरियड आ रहा है, वह सभी जानकारी हम कक्षा अनुसार समय विभाग चक्र में लिखते हैं। और अध्यापक का अनुसार में अध्यापक के अनुसार जो है सारी डिटेल्स लिखी जाती है कि वह कौन-कौन सी क्लास में कब कब पीरियड ले रहे हैं। इस प्रकार से सारी, सारे महाविद्यालयों में यह डायरी दी जाती है। इसलिए कृपा कर ध्यान से देखें और समझें इस बात को कि विद्यालय निधि रोकड़ पंजिका, विद्यालय के अंदर फंड होते हैं, अलग-अलग फंड आते हैं, वह कौन-कौन से फंड कहाँ-कहाँ से आते हैं, यह रजिस्टर होता है विद्यालय फंड निधि का। कैश बुक जो होती है तो वह कैश बुक के अंदर हमें लिखना होता है किससे प्राप्त हुआ है तो उसका नाम लिखना होता है, कितना प्राप्त हुआ है, कहाँ से मतलब बीमा किया हुआ है या फिर कोई शुल्क कहाँ से प्राप्त की गई है, वह पूर्ण रूप से भरना है इसके अंदर। फिर किसको दिया गया, यह जो फंड आया विद्यालय के अंदर वह किसको दिया जा रहा है, यह सारी जानकारी हमें इस विद्यालय फंड यानी कैश बुक के अंदर लिखनी होती है। विद्यालय फंड कैश बुक कहाँ पर व्यय किया जा रहा है, कितना व्यय किया जा रहा है, इस कैश बुक के अंदर सारी डिटेल्स विद्यालय के अंदर जो भी पैसे आ रहे हैं उनकी लिखनी होती है। फिर है पत्र प्राप्ति रजिस्टर, हमें कहाँ से प्राप्त हो रहा है पत्र उसकी जानकारी, पत्र की संख्या, फिर कब प्राप्त हुआ, ये सारी डिटेल्स हमें पत्र रजिस्टर के अंदर लिखनी होती है। फिर है छात्र का नाम, छात्र कितने मतलब एक कक्षा का जो रजिस्टर होता है जिसके अंदर कितने विद्यार्थी एक कक्षा के अंदर उपस्थित हैं, वह पूरा हमें इसके अंदर लिखना है। फिर है सरकारी रोकड़ बही, कितना व्यय हो रहा है सरकारी रोकड़ के अंदर उसका विवरण लिखना है, कितना वेतन होता है, सबसे ऊपर हमें मास का कॉलम दे रखा है यानी मंथ का, तो वह मंथ लिखना है। यह सभी विवरण हमें इसके अंदर लिखना है कि अन्य भत्ते कितने आ रहे हैं। इस संदर्भ में पूरी जानकारी हमें इस व्यय रजिस्टर में लिखनी होती है। किसी शिक्षक को कहाँ पर ज़रूरत है और वह कहाँ से पैसे ले रहा है या फिर कोई छात्र की शुल्क आई है, तो वह सभी जानकारी हम इसके अंदर लिखते हैं। फिर है पत्र जावक रजिस्टर, इसके संदर्भ में हम अन्य वीडियो के अंदर बात करेंगे क्योंकि यह वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए लाइक, subscribe और share.